Killer killer Captain Miller, जी हाँ, रिलीज हो चुकी है थिएटर्स में। मैंने देखी Hindi Dubbed वर्जन में। तो कैसी है ये Movie, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, इस Movie को अच्छे से देखने के बाद मैं अपना ओपिनियन रखने जा रहा हूं। एंड ऑनेस्टली जितना मैंने सोचा था कि Movie काफी अच्छे से वर्क करेगी, उतना मुझे नहीं दिखा यार। इसका टीजर ट्रेलर दोनों बहुत बढ़िया कट किए गए थे। स्पेशली ट्रेलर तो one of the best edited version था, जिसकी वजह से ऑडियंस में इस Movie को लेकर हाइप बढ़नी ही थी। Movie ढाई घंटे से थोड़ा ऊपर है और पता है क्या, वो टाइम फील हो रहा था। I was like यार अभी तक इंटरवल क्यों नहीं हुआ। इंटरवल के बाद लगा कि यार Movie खत्म क्यों नहीं हो रही। आई I mean mean, मेरा कहना है कि भले ही इस Movie के एक्शन सीक्वेंसेस, Dhanush की एक्टिंग और इवन बाकी जितने भी एक्टर्स हैं उनकी एक्टिंग लाजवाब थी। हर एक एक्शन सीन एंड उन एक्शन सीन को जिस तरह से कोरियोग्राफ किया गया है, ऑनेस्टली कहूं तो ऐसा एक्शन बहुत कम देखने को मिलता है। बट स्क्रीन प्ले ऐसा नहीं लिखा गया कि ऑडियंस आसानी से जुड़ सके। हर पांच मिनट बाद गोलियां चल रही है, हर दस मिनट बाद एक्शन पे एक्शन हमारे सामने रखा जा रहा है। दो तीन बार होता तो चल भी जाता, लेकिन एक चीज को बार बार देखने की वजह से Movie में चल रहे स्टोरी से ध्यान ही हट जाता है। स्टोरी एक ऐसे इंसान की है जिसकी दर्दनाक बैक स्टोरी की वजह से वो एक रिबेलियन बन जाता है और अंग्रेजों के खिलाफ और वहां के शासक के खिलाफ लड़ने पर उतर आता है। साथ ही स्टोरी में ऊंची जात नीची जात पर भी फोकस किया गया है, जिस टॉपिक पर ऑलरेडी बहुत सारी मूवीज एंड सीरीज हम पहले ही देख चुके हैं। अब जो मेन कैरेक्टर है वो ईसा से Captain Miller कैसे बनता है, क्यों वो रिबेलियन बनता है, वो आपको इस Movie में देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ स्टोरी लाइन बार बार हेयर एंड there होती नजर आती है। कभी आपको लगेगा कि स्टोरी बस Captain Miller की है, कभी लगेगा कि आदिवासी जाति जमाती को लेकर और उनमें चल रहे भेदभाव पर है, कभी लगेगा कि ये बस एक रिवेंज स्टोरी है, तो कभी लगेगा कि इसकी स्टोरी एक मंदिर और भगवान को लेकर चल रही है, जिसकी वजह से Movie को देखने वाला हमारा जो दिमाग है कॉन्सेंट्रेशन के साथ किसी एक सीन को समझने के लिए टाइम ले लेता है, जिसकी वजह से मेरे थिएटर में हुआ ये कि ऑलमोस्ट सात आठ या नौ दस लोग I think movie छोड़कर चले गए। मैंने एक्चुअली बहुत होप्स लगाई थी इस Movie से, बट गड़बड़ हो गई। इवन मेरे कम्युनिटी पोल पे सबसे ज्यादा वोट Captain Miller को ही थे। सो मैं समझ सकता हूं कि मैक्सिमम लोग इस Movie के लिए बहुत एक्साइटेड थे, बट ये Movie बहुत ही लिमिटेड लोगों को पसंद आएगी या खुश कर सकेंगी। एंड हाँ, Movie का एंड ऐसा किया गया है कि इसका सेकंड पार्ट भी आ सकता है। बाकी Movie में खून खराबा बहुत है, न्यूडिटी वगैरह नहीं है, तो फैमिली के साथ देख सकते हो, बच्चों को दूर रखना। एंड हाँ, क्योंकि मैंने ये Hindi Dubbed में देखी तो डबिंग भी अच्छी की गई है। मेन कैरेक्टर को यानी Dhanush को फिर से एक एक्टर ने आवाज दी है। किसने, वो मैं आपको अपने डबिंग चैनल पर बताऊंगा, एक रील आएगी वहां पर, उस पर। ओवरऑल देखते हुए मैं दूंगा इस Movie को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।